नमस्ते अर्चना जी।
नमस्ते अर्चना जी।
नमस्कार सर। माननीय मोदी जी के लिए मेरी तरफ से नमस्कार सर।
नमस्ते।
नमस्ते।
इन बच्चों का नाम क्या है?
बच्चों का नाम क्या है?
बोलो।
अंशु शर्मा।
और ये बेटी?
अंश शर्मा। हाँ जी सर।
क्या नाम बेटी?
क्या नाम बेटी?
आकांक्षा शर्मा।
अच्छा, तो आप लोग पढ़ने के सिवाय और क्या काम करते हैं दोनों?
तो आप लोग पढ़ने के सिवाय और क्या काम करते हैं? दोनों।
पढ़ने के
पेंटिंग करते हो, गाना गाते हो,
पेंटिंग करते हो, गाना गाते हो,
पेंटिंग करते हैं।
खेल कूद में भाग लेते हो?
खेल कूद में भाग लेते हो,
नहीं पेंटिंग करते हैं।
क्या बनाया पेंटिंग में अब तक?
क्या बनाया पेंटिंग में?
अच्छे से अच्छा कौन सा पेंटिंग बनाया?
अब तक अच्छे से अच्छा कौन सा पेंटिंग बना?
अच्छा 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 क्या है?
भैया का चित्र बनाती होगी।
फ्रेम बनाई मैंने।
भैया का चित्र बनाती होगी।
फ्रेम बनाई थी मैंने।
अच्छा, अर्चना जी, आपके
अर्चना जी,
जी ना सर।
पतिदेव क्या करते हैं?
आपके पतिदेव क्या करते हैं?
जी सर, वो पहले ठेला चलाते थे, सब्जी का ही ठेला लगाते थे सर, पर अभी मतलब थोड़ी तबीयत खराब, स्वास्थ्य सही होने के ना कारण है ना वो घर में ही रहते हैं सर अभी।
तो सारा कारोबार आपने संभाल लिया?
जी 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 सर।
तो घर भी संभालती हो और टिक्की सेंटर भी संभालती हो?
जी।
तो टिक्की सेंटर खा-, खाने के लिए लोग आते हैं, उसका समय क्या होता है? ज्यादा भीड़ कब होती है?
आवाज नहीं आ रही है। हाँ।
अर्चना जी, सुनाई नहीं दे रहा है आपका।
अर्चना जी सुनाई नहीं दे रहा है।
जी जी।
ये, ये टिक्की खाने के
ये ये
सुनाई।
लिए जो लोग आते हैं, ज्यादा लोग कितने बजे आते हैं?
जो लोग आते हैं।
ज़्यादा लोग आते हैं सर वो दो बजे के बाद।
अच्छा,
अच्छा,
हाँ।
तो कभी हम ग्वालियर आए तो हमें टिक्की खाने को मिल जाएगी?
जी बिल्कुल मिलेगी।
अच्छा, क्या विशेषता है आपकी टिक्की? और बाज-, कई टिक्की वाले तो होंगे, आपकी टिक्की ज्यादा बिकती है, इसका कारण क्या है?
जी अब वो तो सर खाने वाली जनता को पता होगा कि क्या सर कारण क्या है।
हाँ। देखिए, आजकल ये जो इस प्रकार से खाने के स्टॉल लगाते हैं, वे भी हाइजीन के लिए बहुत ही अच्छे प्रयास कर रहे हैं। हाइजीन के जितने नियम हैं उसका पालन करते हैं और उसके कारण लोग उन्हीं के यहाँ जाना पसंद करते हैं, लोग वहीं से लेना पसंद करते हैं। और मैं देख रहा हूँ कि आपने भी बहुत ही साफ सुथरा अपनी सारी व्यवस्था रखी है, तो मुझे पक्का विश्वास है कि आपके यहाँ ज़्यादा लोग आते होंगे। और आपको पता होगा, अब आपके पतिदेव बीमार है और मैं, मैं चाहूँगा कि वो जल्दी ठीक हो जाए, लेकिन आपको मालूम है कि आयुष्मान भारत योजना चल रही है। गरीब परिवार को अगर बीमारी हो जाए तो प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना चल रही है, क्या उसका पता है आपको?
मेरे पति का इलाज उसी से चल रहा है सर।
अच्छा, उसी में चल रहा है।
आयुष्मान योजना से। जी जी सर।
तो डॉक्टर, अस्पताल सब जगह से ठीक मदद मिल रही है?
मिल रही है।
तो अभी आपको पैसों का खर्चा नहीं हो रहा है ना?
नहीं, कोई खर्चा नहीं हो रहा।
पूरा पूरा संभाला जा रहा है।
जी जी, पूरा पूरा संभाला जाता है।
देखिए, कोई तकलीफ है तो आप मुझे भी चिट्ठी लिख सकते हैं, क्योंकि आपके पतिदेव जल्दी ठीक हो जाएँ तो ये आप इन बच्चों को समय दे सकें और हमें भी अच्छा लगेगा। ये जब योजना आई, इतना बड़ा जब आपके सामने एक तरफ आजीविका का संकट आया और आपको ठेला लगाने के लिए इस प्रकार से बाजार में खड़े रह करके व्यापार करने की बात आई, ये ये हिम्मत और ये विचार आप में कैसे आया अर्चना जी?
सर सब भगवान की कृपा से सर, आप लोगों की मदद से सर, सारे अधिकारी सभी के सब मदद से।
हाँ, लेकिन शुरुआत में पैसे लगे होंगे, पूंजी लगी होगी, तो क्या किया आपने?
पूंजी तो सर जो आपका ये दस हज़ार रुपये का लोन आया था सर, उससे मैंने सर दोबारा चालू किया। पहले मेरा लॉकडाउन में सर धंधा बंद हो चुका था, फिर मैंने ये आपके जो दस हज़ार का लोन मुझे बैंक से मिला, उसके बाद मैंने दोबारा चालू कर लिया।
हम्म, तो ये पैसा लेने में कोई दिक्कत आई क्या बैंक से आपको?
दिक्कत नहीं आई।
आपको पता कैसे चला ये पीएम स्वनिधि योजना आई है और पैसे मिलते हैं, ये कैसे पता चला आपको?
पास के लोगों से सर, ठेले वालों से पता चला था कि कोई ऐसा फॉर्म भरा जा रहा है दस हज़ार का लोन का।
अच्छा, हम्म हम्म,
सर वो भी मैंने नगर निगम जाकर सर कागज लगाए, वहाँ से मुझे बताया कि आपका फॉर्म मतलब पास हो चुका है लोन। फिर सेंट्रल बैंक वालों ने सर मुझे ये पैसा दिया।
तो आपको कोई भागदौड़, कोई परेशानी नहीं हुई,
परेशानी नहीं हुई।
तो पैसे मिल गए।
जी मिल गए।
तो इन पैसों के कारण अब आप अपना काम अच्छे ढंग से कर पा रही हो। देखिए अर्चना जी, आपने बड़ी बहादुरी के साथ ये मुश्किल समय में अपने परिवार को भी संभाला है। आप जैसी बहनें, बेटियाँ पूरे समाज को प्रेरित करती हैं, प्रोत्साहित करती हैं। मेरी प्रार्थना है कि आपके पति का स्वास्थ्य जल्द ठीक हो जाए और आपके दोनों बच्चे बहुत पढ़ लिख करके आगे बढ़े। उनके अंदर जो कौशल है, शक्ति है, सरकार की कई योजनाएँ होती हैं, इन बच्चे उसका फायदा उठाएँ और बहुत आगे बढ़े। मेरी तरफ से आपको बहुत शुभकामनाएँ।
सर दो मिनट आपसे मेरे पति बात करना चाहेंगे।
दीजिए दीजिए दीजिए। वो आए हैं वहां,
जी बुलाना जल्दी।
कैसे आएँगे वो?
जी आ जाएँगे सर, वो आ गए थे वगैरह तो जी आ गए।
क्या शुभ नाम है उनका?
जी सर, मेरा नाम राजेंद्र शर्मा है। आपको मेरा बारंबार नमस्कार।
तो अभी तबीयत ठीक है राजेंद्र जी?
आपकी आवाज़ बंद हो गई राजेंद्र जी।
हाँ जी सर, मेरा आराम मिल रहा है मुझे अब।
हाँ।
हाँ जी सर, सब हॉस्पिटलों के सहयोग से आयुष्मान का आपका आयुष्मान कार्ड से उससे बहुत लाभ मिल रहा है।
आयुष्मान भारत का पूरा लाभ उठाइए, लेकिन बीच में से बीमारी में तबीयत का काम अब जाना है, ठेला चलाना है, चलो हम निकल जाते हैं, ऐसा मत करना, पूरी ट्रीटमेंट कर लेना।
और सर
देखिए अर्चना जी, आप भाग्यवान हैं, आपको ऐसी पत्नी मिली है, ऐसे सुंदर बच्चे मिले हैं, तो बहुत जल्दी ठीक हो जाओगे आप।
बिल्कुल साहब।
चलिए, मेरी आपको बहुत शुभकामनाएँ भैया। हाँ जी।